नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Madhjy ias के डेली न्यूज़ प्रोग्राम में। फ्रेंड्स, हम अपने इस प्रोग्राम में चर्चित रहे विषयों पर उसमें सब्जेक्ट से रिलेट करके क्वेश्चन बनाते हैं ताकि हमारे आने वाले प्रतियोगी परीक्षा हेतु जो हम आगामी परीक्षा है उसमें महत्वपूर्ण साबित हो सके। हम इसे करंट से सीधे आए क्वेश्चन से न लेके सब्जेक्ट से क्वेश्चन लेके बनाने की चेष्टा करते हैं ताकि हमें और अपनी सब्जेक्ट पे और अधिक पकड़ मिल सके। तो हमने देखा होगा कि अभी हाल ही में चर्चा में रहे शब्द जो गगनयान, जिसे इसरो ने 2022 में लॉन्च करने की प्रेरणा ली थी, लेकिन कोविड की वजह से उसे 2024 तक या 2025 तक लॉन्च करने की कोशिश की जाएगी या की जाएगी, तो वो चर्चा में रहा। तो उससे जो रिलेट सब्जेक्ट से क्वेश्चन क्या है, तो आइए हम फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। चंद्रमा या बाहरी अंतरिक्ष में जाने पर अंतरिक्ष यात्रियों को हवा से भरे विशेष सुरक्षात्मक स्पेस सूट पहने होते हैं। इनका क्यों, क्या कारण होता है कि इनको पहनना पड़ता है? क्योंकि हम बेहद अच्छी तरीके से जानते हैं कि हमारे ऊपर जो हम अपने अर्थ पे रहते हैं यानी पृथ्वी पे रहते हैं, उस पे जो वायुमंडलीय दाब लगता है उसके कारण हमारी कई ऐसी शारीरिक क्रियाएँ होती हैं जो संतुलन में होती हैं, पर उन्हें जब कहीं भी वायुदाब की कमी महसूस होती है तो वहाँ पे वो शारीरिक क्रियाएँ विपरीत तरह से कार्य करने लगती हैं। तो अगर हम वहाँ पे सुरक्षात्मक स्पेस सूट नहीं पहन पहनेंगे तो हमें और ज़्यादा समस्याएँ होने लगती हैं। तो आइए देखते हैं। पहला कहता है कि इन क्षेत्रों में वायुदाब की कमी है। दूसरा कहता है कि इन क्षेत्रों का तापमान अधिक अत्यधिक निम्न होता है। इन क्षेत्रों में खतरनाक विकिरण मौजूद होते हैं। तो इस सही, इस उत्तर का सही कुट है तो आप क्या है, पहला कहता है कि वन और टू दोनों सही है, यानी इन क्षेत्रों में वायुदाब की कमी है या तापमान में अत्यधिक निम्न होता है। दूसरा कहता है यानी बी कहता है कि दो और थ्री यानी टू और थ्री दोनों सही है। तीसरा कहता है वन टू थ्री तीनों सही है, और डी कहता है कि सिर्फ वन सही है। तो आपको पता होगा कि चंद्रमा पे वायु का अभाव है और इस वायु दाब में कमी होने के कारण, यानी वायु दाब का अभाव होगा तो वायुमंडलीय दाब जो है हमारे शरीर पे जो पड़ता है उसकी कमी होने के कारण हमारी जो विपरीत बल के कारण जो हमारी रक्त वाहिकाएं हैं वो फट जाएंगी, यानी हमारे जो है नाक से जो है ब्लीडिंग होने लगेगा, नाखूनों से ब्लीडिंग होने लगेगा, यानी हमारी जो रक्त वाहिकाएं यानी नसें हैं वो फट जाएंगी। और जब हम अगर हम पाते हैं कि जो ये हमारा ओजोन परत है सूर्य से आने वाली कई सारी विकिरण किरणों को जो है वो परावर्तित करती है तथा उसे रिफ्लेक्ट करती है, जिसके कारण हमारे शरीर पे वो हानिकारक प्रभाव नहीं पहुंचाते हैं, पर ऐसा अंतरिक्ष में जाने पे वो हम ओजोन परत जो है पार कर जाते हैं, जिससे हमारे शरीर में बहुत सारी विकिरण जो है किरणें लगने लगती हैं, जहाँ पे हमें हानि हानि पहुँचाने की संभावना सबसे अधिक रहती है। इसी कारण जो है हम अंतरिक्ष यान से जब बाहर निकलते हैं, यानी अंतरिक्ष के वातावरण के संपर्क में जब हम आते हैं, तो अंतरिक्ष यात्रियों के स्पेस सूट पहनना बहुत अनिवार्य होता है। अगर हम स्पेस सूट नहीं पहनेंगे तो इतना अत्यधिक निम्न जो तापमान होता है उसके कारण जो हमारी शारीरिक संतुलन है वो बिगड़ जाएगी, जिससे हमें वहाँ पे जो है अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है और विकिरण जो है मौजूद रहेंगे, जिससे हमें और अधिक स्वास्थ्य का जो समस्याएँ वो होने लगेंगी। और विशेष रूप से वहाँ ठंड भी लगती है, विकिरण और अंतरिक्ष में निम्न दाब के बचने के लिए वो स्पेस सूट डिज़ाइन किया जाता है। तो ये रहा हमारे हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, यानी question number two. Question number two क्या ये इकॉनमी से रिलेट है, यानी आपने देखा होगा कि अभी वित्त जो हमारे वित्त मंत्रालय द्वारा जो है वो जो है कोविड के बाद जो है अपनी इकोनॉमी को पटरी पे लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। तो वहाँ पे जो है उन्होंने कहा कि बाउंड रेट बाउंड रेट और बाउंड टैरिफ के बारे में जो है न्यूज़ में चर्चा में रहा, तो उस पर ही क्वेश्चन है कि बाउंड रेट या बाउंड टैरिफ के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कहते हैं, पहला है कि बाउंड रेट शुल्क टैरिफ की अधिकतम सीमा होती है जिसे आयातित देश द्वारा आयातित वस्तु पर लगाया जाता है। यानी बाउंड रेट क्या होता है कि शुल्क टैरिफ की अधिकतम दर होती है, यानी सबसे वो मैक्सिमम रेट होता है जिस पे जो देश आयात कर रहा है चीज़ों को उस पे वो लगाया जाता है। और दूसरा कह रहा है कि विश्व व्यापार संगठन में किसी वस्तु के सहमत बाउंड रेट बाउंड रेट विश्व व्यापार संगठन के सभी सदस्यों के लिए समान है। यानी फर्स्ट कहता है कि वो आयातित देश जो आयात कर रहा है उस पर अधिकतम दर पे लगाया जाता है, और दूसरा कह रहा है कथन कि विश्व व्यापार संगठन जो है उसके सहमति से बाउंड रेट विश्व व्यापार के सभी संगठन यानी एक सौ तिरानवे जो संगठन सदस्य हैं उन पे जो है समान रूप से होता है। तो इस क्वेश्चन के कूट को हम समझते हैं, देखते हैं ये कौन सा ये इसका सही है। पहला कहता है कि केवल एक सही है, दूसरा कहता है केवल दो सही है, तीसरा कहता है कि एक और दो दोनों सही है, डी कहता है कि न तो एक सही है न तो दो सही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है केवल बी, केवल बी क्या नहीं यानी दो, केवल दो सही है। आइए देखते हैं ये किस तरीके से है। तो बाउंड रेट शुल्क टैरिफ यानी जो बाउंड रेट शुल्क है उसकी अधिकतम दर होती है जिससे आयाती देश द्वारा आयातित वस्तु पर लगाया जा सकता है। प्रत्येक देश के एक निश्चित संख्या में उत्पादों पर सीमा शुल्क की जो है सीमा आरोपित कर सकता है। यानी इस क्वेश्चन इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि जो बाउंड रेट है वो अधिकतम होता है, यानी आयातित देश द्वारा आयातित वस्तु पर लगाया तो जाता है लेकिन उसकी एक निश्चित सीमा होती है। जो ये क्वेश्चन, ये कथन क्या कह रहा है, ये कथन सही है, यानी ये कथन जो है सही है, आयातित देशों द्वारा आयातित वस्तु पर लगाया जाता है। तो इसके अगर हम देखेंगे इसको जो हाल ही में जो है रिकैप, रिकैप में ये चर्चा में रहा कि जो रिकैप में भारत को शामिल, भारत जो है शामिल नहीं हुआ, तो वो एक कारण ये भी था कि जो अगर रिकैप में शामिल होता तो अपने जो आया, आयात करते थे उस पर जो है हम कन, जो है कर अधिक नहीं लगा सकते थे। वो जो आयातित देश होता था, निर्यातित देश यानी रिकैप में शामिल होने वाले देश होते थे, उनके लिए जो है कर, ये कर मुक्त हो जाता, जिससे हमें हमारे जो है घाटे बहुत सारे होने होने स्टार्ट हो जाते। और नेक्स्ट क्या कह रहा है कि ये दरें प्रत्येक देश में प्रत्येक वस्तु के अलग-अलग होते हैं। ये नहीं है कि जो है कि विश्व व्यापार के संगठन के सदस्य जो हैं वही सिर्फ लगा सकते हैं, ये हर देश के लिए अलग-अलग होते हैं कि लेकिन कोई देश अपने द्वारा निर्धारित बाउंड रेट से अधिक शुल्क नहीं बढ़ा सकता। जो जो निर्धारित बाउंड रेट किया गया है उससे अधिक शुल्क नहीं बढ़ा सकता, बल्कि ये कर सकता है कि वो अपनी जो है मन से वो कोई भी रेट जो है निर्धारित कर सकता है। तो इस तरीके से उस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी दो सही है, केवल दो नहीं सही है, यानी फर्स्ट सही है और उसमें पूछा है कि कौन सा सही नहीं है, तो सही नहीं है तो केवल कौन सा सही नहीं है, दो, यानी ये अपने मन विश्व व्यापार संगठन की सहमति से नहीं, अपने मन से लगा सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है कि कभी-कभी समाचार पत्रों में चर्चित प्राइम एडिटिंग संबंधित है। ये थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी संबंधित है, ये जीनोम एडिटिंग तकनीकी प्रणाली से संबंधित है, ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से संबंधित है, यानी ये क्वांटम संचार यानी उप परमाणु कणों की एडिटिंग से संबंधित है। तो अभी आपने हाल ही में देखा होगा न्यूज़ में रहा ये शब्द कि जीनोम एडिटिंग जो तकनीकी होती है वो भारत में विकसित की जा रही है। तो भारत में जब विकसित की जा रही है जीनोम एडिटिंग तकनीक, तो ये मुख्य रूप से क्या रहता है कि ये चर्चा का विषय बन ही जाता है। तो ये क्या है कि ये जीनोम एडिटिंग संबंधित से संबंधित है कि यानी जिन को आप एडिट करते हैं, यानी जिन जो है आपके छः छः प्रकार के जीन होते हैं, यानी कि जो ए जी एफ यानी एडेनिन ग्वानिन और इस तरीके से चार छः प्रकार के होते हैं। तो उसमें जो है आप एक जीन को निकाल के दूसरा जीन उसमें क्या करते हैं कि वो डंप करते हैं, तो वो क्या होगा, उसका डीएनए चेंज करके उसके जीन को चेंज किया जाता है, तो उसी से संबंधित है। तो प्राइम एडिटिंग आणविक जीव विज्ञान एक सर्च रिप्लेस में जीनोम एडिटिंग तकनीकी द्वारा जीवित जीवितों के जो है जीनोम को संशोधित किया जाता है। तो हमने बताया कि ये चर्चा में रहा क्योंकि इसे अब इंडिया में भी ऐसा किया जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी जीनोम एडिटिंग शब्द, यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर है जीनोम एडिटिंग तकनीकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि वैश्विक पर्यावरण सुविधा यानी ग्लोबल ग्लोबल इन्वायरमेंट फैकल्टी यानी जीईएफ अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों के उद्देश्य को पूरा करने में विकासशील देशों की सहायता के लिए धन उपलब्ध कराता है। यानी जो ये जी ई एफ यानी ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी है, ये जो है विकासशील देशों को अभिसमयों को उद्देश्य यानी जो जो भी अभिसमय है उनके उद्देश्य को पूरा कराने के लिए क्या करता है कि धन उपलब्ध कराता है। तो एक ये इस, जो इसका वित्तीय तंत्र है इसके रूप में अभिसमय में जो कार्य करता है वो कौन से कौन से अभिसमय में कार्य करता है, इसका वित्तीय तंत्र कौन से कौन से अभिसमय में कार्य करता है। तो फर्स्ट कहता है कि ये जैव विविधता अभिसमय यानी जैव विविधता समय जो जो जैव विविधता अभिसमय है उसके लिए ये तंत्र वित्तीय तंत्र कार्य करता है। दूसरा कहता है स्थानीय कार्बनिक प्रदूषकों यानी स्टॉकहोम अभिसमय, स्टॉकहोम कन्वेंशन, इसमें भी वो करता है। यूएनए कन्वेंशन यानी टू कम बैक या डिफर्जिटाइजेशन कन्वेंशन में जो है वो क्या करता है, वित्तीय तंत्र कार्य करता है। और तीसरा है कि पारे में मिनीमाटा का अभिसमय। तो इस ये जो है चार जो है वो दिए गए हैं। तो आइए देखते हैं कि इसका सही कोड क्या है। तो आपको पता है कि जैव विविधता अभिसमय में क्या होता है कि इसमें जो ये जो जैव विविधता अभिसमय है इसको ये कानूनी रूप से बाध्य है, यानी इसको मानना ही पड़ेगा। तो इसमें क्या होता है कि जो जैव जैव है, जो विविधता है, उनकी जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, जो अंतर्राष्ट्रीय में व्यापार होता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, उसमें विनिमय या नियम बना के इसको आ, क्या किया जाता है, संरक्षण प्रदान किया जाता है। दूसरा वही कहता है कि तो इस तरीके से इसमें जो है, इसमें क्या है, ये कार्य करता है, यानी एक सही है। यानी दूसरा फिर क्या है, स्थायी कार्बनिक प्रदूषकों पर स्टॉकहोम अभिसमय, यानी स्टॉकहोम अभिसमय के भी वित्तीय तंत्र क्या करता है, ये कार्य करता है। अब दूसरा कहता है कि UN convention to combat deforestation, तो इसमें भी ये क्या करता है, कार्य करता है। लेकिन पारा के मिनीमाटी अभिसमय में, मिनीमाटा जिसे कहते हैं, जो जापान में ये क्या हुआ था कि ये वहाँ पे एकाएक जो है जापान में, जापान में जो तटीय है वहाँ पे एकाएक जो है क्या हुआ था कि पारा की संग, जो संख्या है वो बढ़ गई थी, जिससे वहाँ की मछलियाँ सारी मरने लगी थी। तो वह उस अभी वहाँ पे क्या हुआ कि जापान, इसको बोलते हैं जापान अभिसमय भी बोलते हैं, तो इस अभिसमय में ये क्या करता है, ये प्रदान नहीं करता है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी वन टू थ्री तीनों सही। तो इस तरीके से इस आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमने बताया वो ही सेम है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। ये फाइव जी टेक्नोलॉजी से रही जो आजकल बहुत सारी बहुत ज़्यादा चर्चा में रही है, कोविड के दौर में भी चर्चा में रहा है कि फाइव जी टेक्नोलॉजी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कहता है कि फाइव जी यानी पाँचवीं पीढ़ी की लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन यानी L T E, L T E और मोबाइल ब्रॉडबैंड नेटवर्क का नवीनतम अपग्रेड है। दूसरा कहता है कि फाइव जी केवल उच्च आवृत्ति यानी हाई फ्रीक्वेंसी इसका स्पेक्ट्रम में काम कर कार्य करता है। तीसरा कह रहा है कि फाइव जी की गति फोर जी की तुलना में सौ परसेंट यानी सौ गुना अधिक है। और फिर कह रहा है कि नीचे कह रहा है कि उपयुक्त कथनों में कौन सा सही है। तो आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक, ये एक, ये कोट नंबर एक कहता है कि एक और दो दोनों सही हैं, बी कहता है कि केवल एक सही है, सी कहता है कि टू और थ्री सही है, डी कहता है कि क्या कहता है वन और थ्री सही है। तो आपको पता है कि ये फाइव जी पाँचवीं पीढ़ी की यानी फाइव जनरेशन, फाइव जी का मतलब ही फाइव जनरेशन यानी लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन है, यानी एल टी ई है। अभी फोर जी निकला था, वोल्टी ई था, उसमें क्या था कि वोल्टी ई का मतलब होता है कि इसमें वॉइस वॉइस कॉल और डेटा साथ में चल कार्य करते हैं। तो वो वॉइस यानी डेटा, वॉइस और एल टी मतलब लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन यानी जो डेटा की जो कनेक्शन होती है वो दोनों कार्य करती हैं। तो ये ब्रॉडबैंड का एक नया तकनीकी है, नया अपग्रेड है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन, ये क्या है, एक क्या है, सही है। लेकिन क्या कह रहा है कि फाइव जी केवल उच्च आवृत्ति स्पेक्ट्रम में कार्य करता है, यानी केवल हाई स्पेक्ट्रम में, हाई एवोल्यूशन में, ये हाई फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम में ये कार्य करता है। लेकिन ऐसा नहीं है, ये तीनों ही अवस्थाओं में यानी निम्न, मध्य, उच्च आवृत्ति अवस्थाओं में ये तीनों ही कार्य करते हैं। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन क्या है, गलत है। तो तीसरा कहता है कि फाइव जी की गति फोर जी की तुलना में सौ गुना अधिक है, तो ये सही है। फाइव जी जहाँ फोर जी की तुलना अगर एक सेकेंड में एक एम बी पर सेकेंड होती थी तो फाइव जी की तुलना वहाँ पे सौ एम बी पर सेकेंड की दर से होगी। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर डी क्या है, ये आंसर नंबर डी क्या है, सही है। तो हमने देखा जो हमारी चर्चा में रहे शब्द को हमने अपने सब्जेक्ट से रिलेट करके देखा। तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you so much.